नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। फ्रेंड्स, यह साधारण सा दिखने वाला फर्टिलाइज़र आपके मिर्च के पौधे को मिर्च से भर देगा। आपके मिर्च के पौधे पर भरपूर मिर्च आएंगी, फूल आएगा और जो मिर्च का फूल है वो हंड्रेड परसेंट फल में तब्दील होगा। इसके अलावा जो मिर्च का साइज़ है वो पहले से बड़ा होगा। आपके मिर्च के पौधे पर बड़े साइज़ की मिर्च आएंगी और जो मिर्च का पौधा है वो कुछ इस तरीके से फलों से, मिर्चों से भर जाएगा। तो स्वागत है आपका Farming Tips यूट्यूब पर। अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर आप लोग चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप लोग हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप लोग इस वीडियो को एक बार लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो ये जो आप लोग हमारा मिर्च का पौधा देख पा रहे हैं, हमारे इस मिर्च के पौधे पर भरपूर मिर्च आई हुई हैं, फूल आए हुए हैं। अगर आप लोग भी चाहते हैं आपके मिर्च के पौधे पर कुछ इस तरीके से भरपूर मिर्च आए, फूल आए, तो ये वीडियो आप लोग कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको जो है पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला काम आप लोगों को करना है मिर्च के पौधे में, वो है फ्रेंड्स मिर्च के पौधे के चारों ओर एक गहरी गुड़ाई। हमने यहाँ पर एक गार्डन टूल लिया हुआ है और इस टूल की मदद से आप लोग जो है मिर्च के पौधे की चारों ओर इस तरीके से गहरी गुड़ाई कर देंगे। गुड़ाई आपको तकरीबन तीन से चार इंच गहरी करनी है, चाहे आप लोगों ने पौधे को पॉट में लगाया हो या फिर ज़मीन पर। तो इस तरीके से आप लोग इसकी गुड़ाई कर देंगे। मिट्टी में जितने भी खरपतवार निकले, वीड्स वगैरह निकले, तो उन्हें आप लोगों को निकाल करके फेंक देना है, क्योंकि ये मिट्टी की एनर्जी को बेकार में ही वेस्ट करते हैं। उसके बाद आप लोग जो है मिट्टी में कम से कम पाँच से सात घंटे की हवा और धूप लग जाने देंगे। चलिए तब तक हम फर्टिलाइज़र रेडी कर लेते हैं। फ्रेंड्स, मिर्च के पौधे के लिए फर्टिलाइज़र बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक उपला लेना है, जिसे हम कंडा भी बोलते हैं। अगर आप लोग शहर में रहते हैं तो आपके यहाँ पर जो दूध देने वाला आता है उससे आप लोग जो है उपले को मंगवा सकते हैं। उसके बाद आपको उपले के इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं, पीसेस बना लेने हैं। तो चलिए जल्दी से मैं इस उपले के छोटे-छोटे पीसेस किए लेता हूँ, टुकड़े किए लेता हूँ। तो फाइनली फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर उपले के छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं, पीसेस कर लिए हैं। इसके अलावा ये जो है उपला गांव में बड़ी आसानी से मिल जाता है।
तो हमने यहाँ पर पीसेस बना लिए हैं। अब आपको एक जो है प्लास्टिक का पॉट लेना है। हमने यहाँ पर एक प्लास्टिक का जग लिया हुआ है और इस जग में आपको जो है उपले के वो छोटे छोटे टुकड़े डाल लेने हैं। तो चलिए मैं जल्दी से इस पॉट में, इस जग में उपले के सभी छोटे छोटे पीसेस को अच्छे से डाल दूँगा। इस तरीके से आपको जो है पीसेस डाल लेने हैं। हम यहाँ पर जो है अपने एक पौधे के लिए फर्टिलाइज़र रेडी कर रहे हैं। आप चाहे तो इसे बड़े स्तर पर भी तैयार कर सकते हैं। उसके बाद आपको फ्रेश पानी लेना है, ताज़ा पानी लेना है और इस जग में आप लोगों को जो है पानी अच्छे से फिल कर देना है। तो फाइनली फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर जो है इस पॉट में, इस जग में पानी अच्छे से फिल कर दिया है और जो हमारे छोटे छोटे उपले के टुकड़े हैं वो पानी में अच्छे से भीग जाएँगे और इस जग को आप लोग अब 24 घंटे के लिए यूँ ही छोड़ देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स 24 घंटे के बाद मिलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये 24 घंटे बाद की अपडेट है, ये 24 घंटे बाद की शूटिंग है। और ये देखिए, जो हमारा काउडंग फर्टिलाइज़र है वो रेडी हो चुका है, तैयार हो चुका है मिर्च के पौधे में यूज़ किए जाने के लिए। जो हमारे उपले में जितने भी न्यूट्रिएंट्स थे, पोषक तत्व थे, वो सभी पानी में अच्छे से डिज़ोल्व हो चुके हैं, मिल चुके हैं। और अब आप लोग इस फर्टिलाइज़र को अपने मिर्च के पौधे में बड़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। इस फर्टिलाइज़र को आपको जो है महीने में मिर्च के पौधे में एक बार यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स, अब आपको एक गिलास भर के फर्टिलाइज़र लेना है और सिंपली आपको इस तरीके से मिर्च के पौधे की मेन रूट के चारों ओर आपको इस तरीके से फर्टिलाइज़र डाल देना है। मिट्टी की हमने जो गुड़ाई की हुई थी उसी मिट्टी के ऊपर आपको इस तरीके से फर्टिलाइज़र डाल देना है। इस फर्टिलाइज़र के यूज से आपके मिर्च के पौधे पर भरपूर मिर्च आने लगेगी, फूल आने लगेगा और जो मिर्च का फूल है वो हंड्रेड परसेंट फल में तब्दील होगा। इसके अलावा बड़े साइज़ की मिर्च आएंगी। जी हाँ फ्रेंड्स, जो ज़रूरी पोषक तत्व थे वो सभी पौधे को सही मात्रा में मिलेंगे तो आपके मिर्च के पौधे पर कुछ इस तरीके से भरपूर मिर्च आने लगेंगी, फूल आने लगेगा, फल आने लगेगा। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग इस वीडियो को एक बार लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप लोग हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। धन्यवाद। Thank.